हाय एवरीवन, कैसे हो आप लोग? स्वागत करती हूँ आपका एक नए ब्लॉग में। तो इससे पहले मैंने दो ब्लॉग डाले थे कि मैं बनारस गई थी घूमने और अब हम लोग जा रहे हैं सारनाथ। तो काफ़ी दिन से ये ब्लॉग मैं एडिट नहीं कर पा रही थी, बट आज एडिट हो गया है तो मैंने कहा चलो शेयर कर देती हूँ, तो मेरी भी मेमोरी कुछ कैप्चर हो जाएंगी। तो Morning का टाइम है, हम लोग ऑटो पर बैठ करके ही जा रहे हैं। तो बनारस से लगभग 10 किलोमीटर दूर है सारनाथ। तो ये एक बौद्ध मंदिर है और हिंदुओं का भी एक तीर्थ स्थल है। तो सुनने में आया था बहुत अच्छी जगह है, तो हमने कहा चलो हम भी चलते हैं वहाँ। जब यहाँ तक आए हैं तो दर्शन कर लेंगे सारनाथ की टेम्पल का भी। तो हम लोग सारनाथ आ चुके हैं और मंदिर के ही बाहर हैं, जस्ट जाने ही वाले हैं। तो हमारे यहाँ शाम की ट्रेन है 4 बजे की, तो अभी काफ़ी टाइम है, तो हम लोग यहाँ पर सारनाथ घूमेंगे। और यहाँ पर जब हम लोग आए तो मालूम चला कि जो टेम्पल है उसका गेट 9 बजे खुलता है और यहाँ पर आप देख सकते हो गेट बंद है। तो बाहर ही चेयर या टेबल वगैरह पड़ी हैं, तो यहीं पर हम लोग वेट कर रहे हैं। और ये जो रेड कलर की टी शर्ट पहने हैं ये भैया, ये हम लोगों को अंदर मंदिर घुमाएगा, मंदिर के बारे में बताएगा। तो इनका रोज़ का काम है, हम जैसे जो घूमने आते हैं मंदिर तो ये उनको अंदर ले जाते हैं और कुछ पैसे ले करके 50-100 रुपये लेते हैं और सब कुछ मंदिर घुमाते हैं, सब कुछ बताते हैं। तो चलिए गेट खुल चुका है मंदिर का और यहाँ पर आप देख सकते हो ये है वो खूबसूरत सा सारनाथ का बौद्ध मंदिर। तो बनारस में अभी 2 दिन से रुके थे तो बहुत शोर शराबा वहाँ था क्योंकि बहुत भीड़ भाड़ रहती है, इतना बड़ा काशी विश्वनाथ जी का मंदिर है। बट यहाँ बड़ी शांति है, एकदम बिल्कुल सुकून सा लग रहा है। जैसे ही मैंने इंटर किया तो बड़ा सुकून सा फील हुआ, एकदम ठंडक सी लग रही थी, बहुत अच्छा लग रहा था। तो चलिए मम्मी पापा तोशी तन्वी आगे आगे भाग रहे हैं, हम सभी चलते हैं। और काफ़ी लोग भी आ चुके हो, आप देख सकते हो। मैं बैक कर देती हूँ कैमरा को। तो मंदिर के पास हम लोग आ चुके हैं और यहाँ पर साइड से रास्ता गई है, तो ये भैया हम लोगों को यहाँ से ले गए हैं। पहले ही हम लोगों को और कुछ दिखाने वाले हैं तो साथ में ही नीचे चलते हैं क्योंकि हम तो यहाँ कुछ जानते नहीं हैं। और सबसे पहले तो यहाँ मतलब जहाँ देखो जहाँ हरियाली ही है, बड़ा अच्छा लग रहा है। और और मंदिर के सामने से जो रास्ता दिख रही है ना, तो वहाँ पर आखिरी में दामेक स्तूपा है। यहाँ पर मतलब ये भैया बता रहे हैं कि जो बौद्ध जी थे उन्होंने प्रथम उपदेश यहीं पर दिया था। तो अभी तक हम लोगों ने बुक्स में पढ़ा है, हिस्ट्री वगैरह की जो बुक्स पढ़ते थे उसमें पढ़ते थे कि सारनाथ का मंदिर बौद्ध जी ने प्रथम उपदेश कहाँ दिया था, तो ये सब पढ़ते रहते थे। बट आज मैं देख रही हूँ उसको तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो ये सब बता रहे हैं कि वहाँ उपदेश दिए थे और वहाँ उनके शिष्यों की मूर्ति वगैरह है, तो ये सारी मुझे जानकारी दे रहे हैं। तो हम लोग अब उसी स्तूपा की तरफ जा रहे हैं। मैंने कहा जब आए हैं तो भाई उसके पास में भी फ़ोटो क्लिक करवाएंगे, आ, कुछ मेमोरी कैप्चर हो जाए, पास से भी देखेंगे। तो वो भैया बोल रहे हैं अगर जाना है तो लोग अंदर जा करके इसकी परिक्रमा करते हैं और ये अंदर से बिल्कुल ठोस है, मतलब ऐसा नहीं है कि हम इसके अंदर इंटर कर सकते हैं, बिल्कुल सॉलिड है ये, केवल इसके परिक्रमा किए जाते हैं। और स्तूपा के आसपास देखिए कितना बढ़िया गार्डन है दोनों तरफ। तो हम लोग अब इसी गार्डन से अंदर जाएंगे घूम घाम के।
मम्मी अपना घर उड़ जाएगा।
हाँ। घर उड़ जाएगा।
नहीं जो उड़ है वो वाला घर उड़ जाएगा। जो ब्लू घर है वो वाला घर उड़।
तो तन्वी का सुना आपने क्या क्या बकबक करती रहती है, उसका तो कभी कभी पता ही नहीं चलता क्या बोल जाए। और यहाँ पर पता बहुत अच्छी एक चीज़ लगी, आ, किनारे पे पूरी जगह पे एक नदी टाइप की है, नदी कहेंगे ना, नाला क्या कहेंगे, कुल मिला के पानी भरा हुआ है और उसमें ढेर सारी मछलियाँ हैं। तो पापा कह रहे थे ये मछली पालन के लिए ही उन्होंने ये पानी की व्यवस्था की है, तो काफ़ी जगह पर है मतलब, तो देख सकते हैं आप कितनी सारी मछलियाँ हैं। अभी यहाँ तो कुछ नहीं, ये तो ब्लैक वाली मछली है। जैसे मेरे यहाँ एक्वेरियम में चिक्की है ना गोल्डन कलर की, ये इतनी सारी मछली थी गोल्डन वाली, बहुत प्यारी लग रही थी। मैं आगे दिखाऊंगी ब्लॉग में, तो बहुत अच्छा नज़ारा है। मतलब जो चीज़ हम लोग कैप्चर आप देख रहे हो वीडियो में, वो चीज़ आप फील नहीं कर सकते हो, जब आप वहाँ जाओगे तभी वो चीज़ फील कर सकते हो। तो यहाँ मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा था। तो हम लोग घूम के वो मंदिर वाली जो दूसरी रास्ता है ना, वहीं आ गए हैं और उसी के सामने वो भैया बोल रहे हैं एक मंदिर है जहाँ पर चार शिष्य और गौतम बुद्ध की प्रतिमा बनी हुई है, वो बहुत सुंदर लगता है। तो चलिए सबसे पहले हम वहीं जाएंगे। और ये है वो मंदिर जो मेन मंदिर के सामने ही है। तो यहाँ पर हम लोग इंटर करते हैं सबसे पहले तो। तो साइड में यहाँ पर सूज वगैरह उतारने की व्यवस्था है और ये देख सकते हो काफ़ी अच्छा मंदिर है। तो हम अंदर चलते हैं और ये है वो प्रतिमा जहाँ पर इनके चार शिष्य हैं और गौतम बुद्ध यहाँ पर उनको उपदेश दे रहे हैं। मतलब उपदेश उन्होंने वहाँ दिए थे, लेकिन प्रतिमा उनकी यहाँ पर बनाई गई है। तो बहुत ही खूबसूरत दृश्य है। देखिए मैं आपको इस तरफ से भी दिखा देती हूँ। मतलब इन चीज़ों को जानना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि हम लोग बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं इनके बारे में। तो आज हम जब इसको लाइव देख रहे हैं तो एक नॉलेज मिलती है और एक पता भी चलता है कि हाँ कुछ ऐसी जगह भी हैं। और यहाँ पर आप देख रहे हो ना, ये राउंड राउंड बने हैं, तो इसमें कुछ मंत्र लिखे रहते हैं। अब मुझे नहीं पता, बट वो कह रहा था मंत्र लिखे हैं तो इसको घुमाते हुए आपको इनकी परिक्रमा करनी है। तो सभी लोग इसी तरह से घुमाते हुए जा रहे थे, तो मैंने कहा चलो मैं भी एक एक को घुमाती जाती हूँ और इसकी परिक्रमा करेंगे। तो देखिए सभी लोग घुमाते हुए इसको जा रहे हैं। अब इसमें क्या लिखा है पता नहीं, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, बट जितना पता है तो करते जा रहे हैं।
तो हम लोग घूम के आ गए हैं और मंदिर की परिक्रमा लगा लिए हैं। और यहाँ पर एक दान पेटी रखी हुई है, तो तन्वी को पैसे डालने हैं तो वो पैसे डाल रही है। तो चलिए इस मंदिर के तो हमने दर्शन कर लिए, उनके चार शिष्य देख लिए, उनकी भी प्रतिमा देख ली। अब जो मेन मंदिर था ना सामने से दिख रहा था, अब हम लोग वहाँ जाएंगे, ठीक है। तो उसको हम साइड से निकल जाएंगे यहाँ पर। और यहाँ पर जाते ही बोर्ड लगा है, इसमें लिखा है अगर आप फोटोग्राफी करेंगे तो बीस रुपये और वीडियोग्राफी करेंगे तो पचास रुपये।
यहाँ पर उन्होंने बनाया हुआ है चार्ज। तो अब हम लोग अंदर आ चुके हैं और वाह यहाँ पर कितना अच्छा लग रहा है। और यहाँ की आप मतलब खूबसूरती देखिएगा कितनी बढ़िया है, इसकी दीवारों में पेंटिंग कितनी सुंदर है और बहुत ही अच्छा नज़ारा है। मतलब बड़ा शांति सी फील हो रही है, एक सुकून सा, ऐसा लग रहा है बस यहीं बैठे, सब कुछ छोड़ छाड़ के, ताम झाम छोड़ के बस यहीं रुक जाए, इतना अच्छा लग रहा है। देखिए मैं इसकी नक्काशी दिखाती हूँ, कितनी बढ़िया नक्काशी नहीं है लेकिन पेंटिंग है, हाँ पेंटिंग है ये, और बहुत अच्छा लग रहा है। तो ये है यहाँ का मेन मंदिर जहाँ पर उनकी एक प्रतिमा है, गोल्डन कलर की है और बहुत ही अच्छा लग रहा है। मतलब यहाँ लाइव देखने से बड़ा ही अच्छा लग रहा है। तो चलिए हमने यहाँ पर दर्शन भी कर लिए, मैंने काफ़ी फ़ोटो वोटो भी लिए थे यहाँ पर। तो अब हम लोग मंदिर से बाहर आ चुके हैं। तो मैं पर्सनली आपसे बोलूँगी अगर आप बनारस आए तो सारनाथ के मंदिर ज़रूर आइएगा, बहुत अच्छा लगा यहाँ पर आकर के। तो चलिए अब हम लोग यहाँ पर पता चला है कि चिड़ियाघर यानी कि जू भी है, तो बच्चे तो तुरंत शोर मचाने लगे जू जाना है हमको। तो टिकट कटवाने के लिए आए थे, बट यहाँ पर पता चला कि एक बड़ा सा गार्डन टाइप का है, मतलब खाली एरिया है और ठंडक भी थी। तो पापा बोले चलो यहाँ पर बैठते हैं थोड़ा देर और कुछ खिला पिला दें तन्वी को, क्योंकि तन्वी की बहुत टेंशन रहती है, वो बाहर जाती है तो कुछ खाती नहीं है और नाना ही खिलाते रहते हैं बीच बीच में थोड़ा सा रेस्ट ले लेके। तो हम लोग यहाँ पर रेस्ट लेंगे और थोड़ी देर बैठेंगे। तो खाना तो था नहीं, नमकीन बिस्किट वगैरह कुछ लिए थे, वही सब खा लेंगे। और यहाँ पर तोची बोल रही है वहाँ एक बनियान ट्री है, बरगद का पेड़, तो वहाँ चलो मम्मी। दोनों दौड़ लगा रही हैं। और पता पास में यहाँ पर बनारस की साड़ियाँ बनती हैं, मतलब यहीं से होल सेल से बाहर जाती हैं, हम लोगों के एरिया में आती हैं। ये देखिए यहाँ पर बनती हैं, बट पापा ने मना कर दिया जाने के लिए, बोल रहे हैं इतना टाइम नहीं है अभी, यहाँ टाइम लग जाएगा, फिर खाना ना खाएंगे, फिर बनारस भी लौटना है, रेलवे स्टेशन पहुँचना है, इसलिए मना कर दिया था। तो मैं यहीं से दिखा देती हूँ। तो यहाँ पे साड़ियाँ वगैरह बनाई जाती हैं। और तो यहाँ पर आधा घंटे का रेस्ट ले लिया है और अब हम यहाँ का जू देखने जाएंगे, देखते हैं कैसा है। मैंने ना लखनऊ का जू देखा है चिड़ियाघर, बट मेरे बच्चों ने अभी तक जू ही नहीं देखा है। <laughs> आप लोग सरप्राइज़ हो जाएंगे क्योंकि तोशी तन्वी बहुत कम जाते हैं बाहर घूमने, तो बहुत एक्साइटेड हो गए हैं कि हमें जू देखना है। और तन्वी तो बहुत ज़्यादा खुश है। तो पापा ने यहाँ पर टिकट ले लिए हैं और अब हम चलते हैं, एंटर करते हैं चिड़ियाघर के अंदर। तो यहाँ पर भी देखिए कितना बढ़िया लग रहा है, वही नदी है जहाँ पर मछलियों का पालन होता है, घूम घाम के चारों तरफ से है कुल मिला करके। तो चलिए अब हम लोग अंदर एंटर करते हैं, चलते हैं, देखते हैं क्या क्या है। तो यहाँ पर जैसे ही हम लोगों ने अंदर एंटर किया तो यहाँ पर आ, कुछ इस तरह से बॉक्सेस बने हुए हैं, जिनमें देखा तो अंदर कुछ में तोता, कुछ में नॉर्मल चिड़िया, कुछ में एक दो विदेशी पंछी थे, मतलब यही सब था। फिर आगे बढ़े तो यहाँ पर मतलब एक चीज़ बड़ी अजीब थी, चिड़ियाघर में कुछ भी नहीं था।
और तो उसी बहुत मज़ा आ रही थी तन्वी कि हमें तो पूरा देखना है, यहाँ एनिमल्स होंगे, उसको एनिमल्स देखने थे, क्रोकोडाइल मंकी, बहुत कुछ बोल रही थी कि देखना है, बट <laughs> उसे पता नहीं था कि जू में ऐसा भी होता कि कुछ है ही नहीं। और मुझे भी नहीं लग रहा था इतना मतलब बड़ा जू था और फिर भी कुछ नहीं था। अब पता नहीं क्या कारण है, हो सकता है इस टाइम पर नहीं था, पहले हो, क्योंकि बना तो सब कुछ था यहाँ पर। ये देखिए, तो हम लोगों को लगा यहाँ पर एक तालाब है तो यहाँ क्रोकोडाइल वगैरह होंगे, बट एक भी नहीं थे। तो पूरा जू देखा लेकिन सिर्फ एक एनिमल मिला, वो पता नहीं कौन सा था, नाम नहीं उसका पता। और पूरे जू खाली था, सिर्फ घूमने के लिए, बस घूमते जाइए, कुछ नहीं मिलने वाला वहाँ। हाँ बर्ड्स ज़रूर थी, चिड़िया थी, तो उसमें बच्चों को कोई मज़ा नहीं आया, क्योंकि ये किसी में तोता, किसी में नॉर्मल गौरैया, ये भी मतलब नॉर्मली चिड़िया थी, ज़्यादा कुछ खास नहीं था। यहाँ पर जामुन ज़रूर बहुत सारी लगी थी, बिल्कुल छोटी छोटी सी थी, बहुत ज़मीन में बिखरी पड़ी थी। तो एक दो उठा के खा के देखी, ठीक थी, खट्टी मीठी सी। तो चलिए अब हम लोग लौट रहे हैं, चिड़ियाघर भी देख लिया, चिड़ियाघर में तो बिल्कुल मज़ा नहीं आया। और यहाँ पर बस ये था कि सुकून बहुत था, काफ़ी अच्छा मंदिर है, और अगर टाइम होता तो यहीं पे बैठते एक दो घंटे और। और यहाँ पर देखिए कितनी सारी ऑरेंज कलर वाली मछलियाँ हैं, ऐसी मेरे यहाँ चिकी है, उसका कलर भी ऐसे ही है। तो देख सकते हैं कितनी सारी हैं, मतलब पूरे इस तालाब में या जो जो भी है पानी, सभी जगह बहुत सारी मछली हैं। तो यहाँ पर मछली पालन शायद किया जाता है, इसलिए इतनी सारी मछलियाँ हैं। तो चलो अब बज चुके हैं करीब ग्यारह बज चुके हैं और अब हम लोग मंदिर से बाहर चलते हैं। काफ़ी घूम लिया है मंदिर, भूख भी लगाई है ज़ोर से, तो बाहर देखते हैं कुछ खाने के लिए होगा तो खाते हैं। तो बाहर निकले तो यहाँ पर बौद्ध जी की काफ़ी प्रतिमाएं रखी थी, तो हम लोगों ने कहा चलो एक खरीद लेते हैं, कम से कम मेमोरी कैप्चर हो जाएगी। तो अब आ चुके हैं होटल में और यहाँ पर बैग पैकिंग फिर से कर ली है और अब निकलते हैं, करके ही गए थे पहले से ही। अब हम लोग जाएंगे रेलवे स्टेशन के लिए और यहाँ पर तन्वी के बाल पूरे ख़राब हो गए हैं, बट वो चोटी नहीं करा रही है, तो पापा बोले रहने दो, ऐसे ही रहने दो। तो अब रेलवे स्टेशन जाएंगे। और ये था हमारा होटल, फिर से एक बार दर्शन कर लेते हैं। और ये है बनारस का रेलवे स्टेशन। तो मैंने कहा इसकी भी एक छोटी सी वीडियो क्लिप ले लूँ ताकि याद बना रहेगा कि बनारस का रेलवे स्टेशन ऐसा है। तो स्टेशन तो हम लोग आ गए हैं, बट अभी ट्रेन में ढाई से तीन घंटे बाकी हैं। तो अब क्या करेंगे, यहीं बैठेंगे, कुछ खाएंगे पिएंगे बस, और क्या है। तो आपको एक झलक और दिखा दूँ, ये हमारी ट्रेन खड़ी हुई है, तो रेडी होने के लिए है, मतलब यहीं से बनेगी ट्रेन, सभी लोग पैसेंजर बैठेंगे, यहीं से निकलती है। तो यहाँ पर बैठ के हम लोग पूड़ी वगैरह लेके आए थे, होटल से पैक करा ली थी, तो बैठ के यहीं खाएंगे। और लिफ्ट से पापा नीचे आ रहे हैं सामान लेकर के।
तो अब हम लोग ट्रेन में बैठ चुके हैं और ट्रेन चलने के लिए बिल्कुल तैयार है। पौने चार बज चुके हैं और तीन दिन का सफ़र था बनारस का जो कि पूरा हो गया है। और तन्वी अपनी बर्थ में बैठ करके कुकिंग करने लगी है। अब ये खेलेगी बहुत देर तक, क्योंकि जब भी इसका कोई नया खिलौना लेते हैं तो ये बहुत देर तक उसी में उलझी रहती है।
हैं? क्या बना रही तन्वी?
चाय। एक नाम के लिए तुलसी वाली नाम के लिए अदरक वाली।
अच्छा। चलो ठीक है, बनाओ।
तो बस फ्रेंड्स चार बज चुके हैं और हमारी ट्रेन बिल्कुल स्टार्ट होना शुरू हो चुकी है और अब हम लोग निकलते हैं अपने घर के लिए। और ये व्यूज़ देखिए बहुत सुंदर है, तो मैंने कहा इसको कैप्चर कर लूँ, बड़ा प्यारा सा लग रहा था। तो उसी तन्वी दोनों ने कपड़े चेंज कर लिए हैं, लोअर टी शर्ट पहन लिया है क्योंकि पूरी रात भर का सफ़र है तो दिक्कत तो होती है जीन्स में। और अब यहाँ रात के दस बज चुके हैं। तो ट्रेन में जो खाना मिलता है ना, वही खाना आया था, तो तोसी के लिए एक थाली ली है, तो तोसी तन्वी दोनों लोग खाना खा रहे हैं। और लीजिए हमारी ट्रेन आ चुकी है हरपालपुर स्टेशन। हम अपने स्टेशन पर आ चुके हैं और सुबह के अभी साढ़े तीन बजे हैं। तो सुबह का टाइम है इसलिए स्टेशन बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ नहीं है और हमारी गाड़ी भी आ गई होगी हमको पिकअप करने के लिए। और देखिए हम पहुंच नहीं पाए, गाड़ी पहले से ही रेडी खड़ी हुई है। तो चलिए फटाफट से इसमें हम लोग सामान रखते हैं। अब बस एक घंटे की रास्ता है अपने घर पहुंचने के लिए। तो ये लग रहा है कब घर पहुंच जाएं, बस सफ़र बहुत ज़्यादा हो गया और थकावट भी काफ़ी है, तो घर पहुंचते हैं अपने। और एक घंटे बाद यहाँ पर काफ़ी रोशनी सी हो गई है, मतलब बहुत ज़्यादा तो नहीं, हल्की हल्की हो गई है। और हम अपने घर मतलब अपने शहर आ चुके हैं, राठ आ चुके हैं। और ये हमारा राठ का नज़ारा है, थोड़ा सा मैं दिखा देती हूँ। और ये जो आप देख रहे हैं ना बगल में, ये गल्ला मंडी है हमारे यहाँ की, तो यहीं पर मेरे हस्बैंड भी काम करते हैं। और चलिए चलते हैं अब हम अपने घर की तरफ। अब बस दो मिनट की रास्ता बची है और घर पहुंच जाएंगे हम लोग। और यहाँ पर एक चीज़ और दिखाना चाहूँगी, ये मेरा कॉलेज है, पूरा यहाँ से लेके बहुत बड़ा कॉलेज है, B N B degree college, Brahmanand college. आप गूगल पे सर्च कर लीजिएगा, बहुत फेमस कॉलेज है। तो ये हमारे राठ में ही है, तो देख सकते हो। यहाँ मैं पढ़ने आती थी, मैंने ग्रेजुएशन किया है, बी एस सी किया है। और जैसे मॉर्निंग वॉक पे भी आते हैं तो यहीं पर आते हैं। तो मैंने कहा चलो आपको कॉलेज भी दिखा दूँ अपना। तो लो भाई आ गए अपने घर और हस्बैंड जी ने दरवाज़ा खोल दिए थे, फ़ोन कर दिया था उनको तो, और वो भी उस नींदे थे तो ऊपर भाग गए दरवाज़ा खोल के। ये हमारा घर है और सबसे बड़ा सुकून अब इसी घर में है। घूम के सब जगह आ गए, लेकिन सुकून घर में ही मिलना है। अपने डेली रूटीन में लगेंगे, काम में लगेंगे। तो I hope आज का ब्लॉग अच्छा लगा होगा, लाइक शेयर करें। Thank you.